टी ट्वेंटी cricket की हिस्ट्री का वो ऐतिहासिक मैच जहां पर कि इंडिया ने किसी भी टीम के अगेंस्ट पहली बार 200 से ज्यादा का टारगेट चेज किया था और उस टाइम पर श्रीलंकन cricket टीम अपने पीक पर थी, जहां पर कि उनके बॉलर से लेकर बैट्समैन तक सभी अपने प्राइम फॉर्म में थे। साथ ही इस मैच में सिक्सर किंग युवराज सिंह के नाम का तूफान आया था, जिसने की पूरी लंकन टीम को ध्वस्त कर दिया। वेल, ये बात है साल 2009 की, जबकि श्रीलंका और इंडिया के बीच दूसरा टी मैच खेला जा रहा था और श्रीलंकन कैप्टन कुमार संगकारा टॉस जीतकर पहले बैटिंग करने का निर्णय लेते हैं, जहाँ पर की श्रीलंका की तरफ से ओपन करने के लिए तिलक रत्न दिलशान और सनत जयसूर्या की सलामी जोड़ी क्रीज पर उतरती है, जिनके सामने पहला ओवर लेकर आए थे आशीष नेहरा। जयसूर्या अपनी इनिंग्स की पहली बॉल को लेग साइड की तरफ फ्लिक कर देते हैं, जिस पर कि उनको अपनी और श्रीलंकन इनिंग्स का पहला चौका मिल जाता है। जिसके बाद में इनिंग्स का दूसरा ओवर लेकर आए ईशांत शर्मा अपने ओवर की दूसरी बॉल पर तिलक रत्न दिलशान को क्लीन बोल्ड कर देते हैं और इंडिया को उनका पहला ब्रेक थ्रू जल्दी मिल जाता है। जिसके बाद में बैटिंग करने के लिए आते हैं खुद कप्तान कुमार संगकारा, जो कि अपनी इनिंग्स की पहली बॉल पर एक ट्रेडमार्क कवर ड्राइव लगाकर चौके के साथ में अपनी इनिंग्स की शुरुआत करते हैं। श्रीलंका का पहला विकेट जरूर जल्दी गिरा था, लेकिन उस विकेट का कुमार संगकारा और जयसूर्या के ऊपर कोई भी असर नहीं पड़ रहा था। वो तीसरा ओवर लेकर आए सुदीप त्यागी को गुड एफर्ट के साथ में ऑफ साइड की तरफ एक करारा छक्का लगाते हैं, जो कि उनका और श्रीलंकन टीम का पहला छक्का था। जिसके बाद में उसी ओवर की अगली बॉल को संगकारा कवर्स की तरफ खेल के चौका बटोर लेते हैं। दोनों ही बैट्समैन सभी इंडियन पेसर्स के साथ में खिलवाड़ कर रहे थे, जहां पर की जयसूर्या नेहरा के एक ही ओवर में बैक टू बैक दो चौके और कवर्स की तरफ पंच करके एक शानदार छक्का लगाते हैं। और पेसर्स की ऐसी पिटाई को देखकर पावर प्ले के बाद में कप्तान धोनी अपने part time bowler Yusuf Pathan को स्ट्राइक पर लाते हैं, जिनके ओवर की पांचवी बॉल पर जयसूर्य स्वीप करना चाहते थे, लेकिन बॉल उनके पैड्स पे जाके लगती है और वो 21 बॉल में 31 रन बनाकर एलबीडब्ल्यू आउट हो जाते हैं। और अब बैटिंग करने के लिए आए थे चिंता का जय सिंह। यहाँ तक कुमार संगकारा धीरे धीरे करके अपनी हाफ सेंचुरी की तरफ बढ़ रहे थे कि तभी वो युवराज सिंह की एक बॉल को मिड डाउन की तरफ खेल के छह रन के साथ में अपनी हाफ सेंचुरी पूरी करते हैं। जिसके बाद में उसी ओवर की पांचवी बॉल पर कुमार संगकारा एक बार फिर से बड़े शॉट के लिए जाते हैं, लेकिन वो मिड ऑन की तरफ आशीष नेहरा के हाथों में कैच थमा बैठते हैं। कुमार संगकारा ने इकतीस बॉल में उनसठ रन की एक बेहतरीन पारी खेली थी। और अब श्रीलंका की तरफ से बैटिंग करने के लिए आए थे महिला जयवर्धने। महिला जयवर्धने भी अटैकिंग शॉट्स के साथ में रन बना रहे थे कि तभी ईशांत शर्मा की स्लोअर बॉल पर महिला बड़ा शॉट लगाना चाहते थे, लेकिन वहीं स्ट्रेट पर सुदीप त्यागी खड़े थे, जो कि उनका आसान सा कैच पकड़ लेते हैं। श्रीलंका का स्कोर तेरह ओवर के बाद में 145 रन पर चार विकेट हो चुका था। श्रीलंका के विकेट जरूर गिरे थे, लेकिन उनका रन रेट काफी अच्छा था। और अब श्रीलंका की तरफ से बैटिंग करने के लिए आए थे चमारा कपुगेदरा, जो कि युवराज सिंह की एक बॉल पर लॉन्ग ऑन की तरफ एक बड़ा शॉट लगाना चाहते थे, लेकिन बॉल हवा में ही टंग जाती है और कपुगेदरा चार बॉल में दो रन बनाकर कैच आउट हो जाते हैं। और अब बैटिंग करने के लिए आए थे कौशल्या वीरारत्ने और फिर अगला ही ओवर लेकर आए युवराज सिंह की एक शॉर्ट बॉल पर जया सिंह के लेग साइड की तरफ एक बड़ा शॉट लगाना चाहते थे, लेकिन वो भी अट्ठाईस बॉल में तैंतीस रन बनाकर कैच आउट हो जाते हैं। और अब श्रीलंका की तरफ से बैटिंग करने के लिए आए थे एंजेलो मैथ्यूज। मैथ्यूज अपनी इनिंग्स की पहली बॉल पर भागकर सिंगल चुराना चाहते थे, लेकिन वहीं वीरेंद्र सहवाग के गुड थ्रो की बदौलत नॉन स्ट्राइकर एंड वाले वीररत्ने रन आउट हो जाते हैं। और अब मैथ्यूज के साथ निभाने के लिए आए थे नुवान कुलासेकरा, मैथ्यूज अपने एंड से लगातार बाउंड्रीज पर बाउंड्रीज लगा रहे थे और तभी ईशांत शर्मा की यॉर्कर बॉल पर मैथ्यूज लेग साइड की तरफ फ्लिक करके एक शानदार छक्का लगाते हैं और इनिंग्स के लास्ट बॉल पर एंजेलो मैथ्यूज लेग साइड की तरफ एक छक्का लगाते हैं और ऐसे मैथ्यूज के अच्छे फिनिशिंग टच की बदौलत श्रीलंका 20 ओवर में 206 रन बना लेती है और अब इंडिया को ये मैच जीतने के लिए 207 रन बनाने थे, जो कि उस टाइम के टी में काफी बड़ा स्कोर होता था। इंडिया की तरफ से ओपन करने के लिए गौतम गंभीर और वीरेंद्र सहवाग की सलामी जोड़ी क्रीज पर उतरती है और अगर इंडिया को ये इतना बड़ा टारगेट चेस करना था तो वहां पर वीरेंद्र सहवाग का चलना जरूरी था और उम्मीद के मुताबिक ही वीरेंद्र सहवाग इनिंग्स के पहले ही ओवर में कवर्स की तरफ एक लंबा छक्का लगाकर अपनी इनिंग्स की शुरुआत करते हैं, जो कि उनका और इंडियन इनिंग्स का पहला छक्का था। और फिर इनिंग्स के तीसरे ओवर की चौथी बॉल पर वीरेंद्र सहवाग रूम बनाकर कवर्स की तरफ एक बहुत ही ऊंचा और लंबा छक्का लगाते हैं। सहवाग अपनी डिस्ट्रक्टिव बैटिंग के साथ में सभी लंकन बॉलर्स की अच्छे से खबर ले रहे थे और सहवाग की इसी डिस्ट्रक्टिव बैटिंग की बदौलत पावर प्ले में इंडिया का स्कोर अट्ठावन रन तक पहुंच चुका था। तभी गौतम गंभीर पावर प्ले की लास्ट बॉल पर भागकर डबल ले लेते हैं, लेकिन वो सहवाग की मर्जी के अपोजिट भागकर तीसरा रन लेना चाहते थे, लेकिन वो 18 बॉल में 21 रन बनाकर रन आउट हो जाते हैं और पावर प्ले की लास्ट बॉल पर इंडिया का पहला विकेट गिर जाता है और वन डाउन बैटिंग करने के लिए आए थे कप्तान महेंद्र सिंह धोनी और अपनी इनिंग्स की चौथी बॉल पर महेंद्र सिंह धोनी कुलासेकरा को एक करारा स्ट्रेट सिक्स लगाते हैं, जो कि धोनी की इनिंग्स का पहला छक्का था। और फिर वीरेंद्र सहवाग कुलासेकरा की एक बॉल को फाइन लेग की तरफ खेल के चार रन के साथ में अपनी हाफ सेंचुरी पूरी करते हैं। गंभीर का विकेट जरूर गिरा था, लेकिन उस विकेट का दोनों ही बल्लेबाजों के ऊपर कोई भी असर नहीं पड़ रहा था। फिफ्टी के बाद सहवाग अगली ही बॉल पर कवर्स की तरफ एक और छक्का लगा देते हैं। इंडिया के लिए इस मैच में आसानी से बाउंड्रीज और बड़े शॉट्स आ रहे थे और बॉलर्स की ऐसी मार को देखकर कैप्टन संगकारा अपने मेजर फास्ट बॉलर लसित मलिंगा को स्ट्राइक पर लाते हैं, जिनकी एक बॉल पर वीरेंद्र सहवाग स्ट्रेट सिक्स मारना चाहते थे, लेकिन बॉल हवा में ही टंग जाती है और वो 36 बॉल में चौसठ रन बनाकर वीरा रत्ने के हाथों में कैच दे बैठते हैं। 11 ओवर के बाद तक इंडिया का स्कोर दो विकेट के नुकसान पर 108 रन हो चुका था और सहवाग की थोड़ी बहुत कमी को पूरा करने के लिए आए थे सिक्सर किंग युवराज सिंह, जो कि अपने टाइटल के अकॉर्डिंग ही श्रीलंकन फास्ट बॉलर्स पर छक्कों की बरसात कर रहे थे। युवराज ऊंचे ऊंचे और लंबे छक्के लगाकर सहवाग की कमी को क्रीज पर महसूस नहीं होने दे रहे थे और अब यहाँ से इंडिया को लास्ट के उनतालीस बॉल में इकसठ रन चाहिए थे। तभी मलिंगा की एक शॉर्ट बॉल पर ऑफ साइड की तरफ कट करके महेंद्र सिंह धोनी एक चौका लगा देते हैं, जिसके बाद में सोलहवें ओवर की पहली बॉल पर युवराज सिंह अपना एक ट्रेडमार्क क्लासिकल छक्का कवर्स की तरफ लगाते हैं और फिर उसी ओवर की तीसरी बॉल पर युवराज सिंह इस बार लॉन्ग ऑन की तरफ अपनी कलाइयों की कला दिखाते हुए छक्का बटोरते हैं और सिक्सर किंग के ऐसे ऐसे छक्कों को देखकर पूरा स्टेडियम मस्ती में झूम उठा था। और जहां पहले रिक्वायर्ड रन रेट टेन का था, वहां से घटकर अब इंडिया को इक्कीस बॉल में बाईस रन चाहिए थे और फिर अगली बॉल पर सिंगल लेकर युवराज सिंह अपनी हाफ सेंचुरी पूरी करते हैं और सोलहवें ओवर की लास्ट बॉल पर दिलेरा फर्नांडो धोनी को एक स्लो यॉर्कर बॉल पर बोल्ड कर देते हैं और अट्ठाईस बॉल में छियालीस रन बनाकर धोनी चलते बनते हैं। और अब बैटिंग करने के लिए आए थे सुरेश रैना। सुरेश रैना भी अपना फेवरेट इनसाइड आउट शॉट लगाकर कवर्स की तरफ एक शानदार चौका लगाते हैं और अब यहाँ से इंडिया को लास्ट की नौ बॉल में सात रन चाहिए थे। तभी एक सिंगल चुराने के चक्कर में सुरेश रैना रन आउट हो जाते हैं और अब लास्ट में बैटिंग करने के लिए आए थे दिनेश कार्तिक। इंडिया को लास्ट ओवर में दो रन चाहिए थे और स्ट्राइक पर थे युवराज सिंह और sixer king Yuvraj Singh over की पहली बॉल पर लॉन्ग ऑन की तरफ एक छक्का लगाकर स्टाइल के साथ में इंडिया को यह मैच जिता देते हैं, जिसके बाद में इंडियन फैंस और इंडियन प्लेयर्स की खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा, क्योंकि इंडिया ने टी ट्वेंटी cricket में पहली बार दो सौ रन से ज्यादा का टारगेट चेस किया था।
युवराज सिंह ने मात्र 25 बॉल्स में 60 रन की एक बहुत ही अमेजिंग इनिंग्स खेली थी, जिसके लिए उस मैच में उनको मैन ऑफ द मैच भी चुना जाता है।